जिए दूस्तों मेरा ना मेरतूल और स्वागत है अपका अपनी यूटीब चैनल अतुल्टिक बजार में तो दूस्तों बोट ने लॉंच कर दी है बोट वेव लिंक वॉइस कॉल नाम की एक ब्लूटूथ कॉलिंग वाच जो की बहुत ही एग्रेसिव प्राइजिंग के सौथ लॉंच ही है और एक और चीज यहां पर काफी दा इंपॉर्टेंट है यह एक्सक्लूजिवली ऑफलाइन मार्केट के लिए लॉंच ही है इस वाच को पिछले दो तीन दिन से हम कंटिनियूसली वियूस कर रहे हैं इस वाच के रिकार्डिंग डीप में आपको इस वीडियो में सारी जानकारी मिल जाएगी तो भी यह जो वाच आपको ऑनलाइन तो बात लॉंच की इसे पराइजिग के बारे में थोड़ी डीटेल में कुन देर में बात करते हैं, पहले दोस्तो से वाच के बारे में बात करते हैं, इस वाच में को 1.69 इंचें का प्राइटर डिस्प्ले मिलता है जो कि 550 निट स्प्राइटनेस के साथ में आता है काफी अच्छा डिस्प्ले आपर प्रवाइट किया गया है और यहां पर जो सेंसर स्वागरे हैं बातेमें इस वाच में आपको एक्स्टर फीचर मिल जाते हैं जैसे लाइव स्कोर ग्रीट याप 24 क्रोस 7 इस वाच के ध्रूद दॉच सकते हैं और यहां पर आपको वाइस एसस्टेंट वाला फीचर। मिल जाता है आप कर लेते दो इसकी pricing की तो यहां में दोस्तो exclusively offline market में boat ने इस watch को उता रहा है boat wear link voice नाम से इस watch का जो price है दोस्तो यह भी काफी ज़दा कम है जनरली जो bluetooth calling watch हमें मिलती है वो ठाई जार के आसपास मिलती है तीन जार के आसपास मिलती है यहां पर one triple nine इसकी जो कीमत रखी गई यह one triple nine है और offline market में आपको दो हजार से कम कीमत में यह watch exclusively मिल सकती है दो हजार रुपे की watch है लेकिन इसमें बहुत सारे ऐसे features हैं जो कि आपको जानना जरूरी है और अगर आप दो हजार रुपे के अंदर-अंदर कोई watch लेना चाहते हैं जो कि आपको अच्छे feature के साथ Bluetooth calling watch मिल जाए तो यहां पर वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा important होने बहुत से start करते हैं तो box पर कीजिंग कुछ इस तरगी मिलती है वेव लिंक वोईस मेरे इंडिया प्रोडक्ट है इसके left-right में कुछ specification लिखिया है इसके बारे में detail में हम बात करेंगे box से मारे के आप देख सकते हो 6499 है और प्रफ़शिक की unboxing करते है यहां पर आपको manual wick मि device हम को मिलती है एक watch जो कि काफी बहतर और काफी डिस्प्ले इसका प्रवाइड किया गया है आप देख सकते हो build quality भी काफी अच्छे दिख रही है फरस्ट इंप्रेसन इसका काफी ठीक ठाक लग रहा है यहां पर matte finish metal design आपको देखने को मिलता है यहां पर black variant हमारे पास में ह इसका डिस्प्ले आप देख सकते हैं पीशे की तरफ हम पहले बात कर लेते हैं यहां पर charging connector आपको मिल जाता है और यहां पर sensors वगरे मिल जाते हैं काफी अच्छा look यहां पर back side में भी दिया हुआ है यहां पर mic and speaker दिया हुआ है साथ में आप यहां पर music वगरे भी सुन सकत है और आल जो back design काफी impressive है और metal finish यहां पर आपको मिल जाता है यहां पर front look आप देख सकते हो first look यहां पर काफी बहतर यहां पर लगता है impression काफी अच्छा है watch का अगर आप इसे wear करेंगे तो काफी attractive यह watch लगती है और आल यहां पर जो display है 1.69 inches का bright display यहां पर provide किया गया है च क्योंकि 550 nits brightness के साथ में आता है इसका touch response आप देख सकते हो काफी quick touch response है वैसे दोस्तों यहां पर charge दिया हुआ है इसका display में on करकर दिखा देता हूँ symmetric bezel आपको दिये गया है कुछ watch में नीची के तरफ ज़्यादा bezel रहते हैं बट यहां पर symmetric bezel है और काफी अच्छे यहां पर overall display आपको मिलता है यहां पर जो dedicated button है यह भी अच्छी quality का दिया हुआ है तो भी normal watch में हमें क्या चाहिए अच्छा एक display चाहिए 1.69 inches का अच्छा यह watch आती है इस watch में dedicated feature है cricket का score आप 24 का 7 देख सकते हो इसे app के थुरूँ set करना होता है कैसे set करना हम आगे बताएंगे फिला जोस्तों यह watch काफी अच्छी watch है और यहां पर touch response display और इसकी durability है वो काफी बहतर है design and display के बाद हम बात करते हैं यहां पर strip की यहां पर board की branding आपको bottom म मिलती है and यहां पर जो strip है आप देख सकते हैं 22 mm का strip है और काफी अच्छी quality यहां पर screen friendly material यूज किया गया है पहतर quality यहां पर यूज की गयी है और साथ में दूस्तों बकल देख सकते हो इस price segment पर plastic बकल नहीं मिलता है metal का बकल यहां पर provide किया गया है जो कि gun metal finishing के साथ में आ decent look watch देती है अगर आप इसे wear करोगे पड़ा पड़ से कुछ feature देख लेते हैं calling का feature हम इसके बारे में बाद में detail में बात करेंगे बितूत calling watch है activity में अगर आप देखोगे तो यहां पर 10 sports mode का support आपको मिलता है यहां पर बहुत सारे sports mode है जो कि आप यहां पर select कर सकते है activity record heart rate sleep monitoring SPO2 monitoring की सारी जो facility यह watch में मिल जाती है sleep monitoring यहां पर breathe exercise आप कर सकते है notification वगरे सेक कर सकते है stop watch, timer, alarm, flash light, camera, music, control, find my device, setting का option है आप यहां पर दूस्तों अगर सबसे bottom में हम देखेंगे तो यहां पर voice strain वाला feature मिलता है थोड़ा सा time लेता है और यहां पर यह एक्टिवेट हो जाता है जिसे आपको टैप करना है और आपके mobile में चाहिए Android हो तो Google Assistant अगर आप Apple का mobile यूज़ करें तो Siri यहां पर वर्क करने लगेगा तो यह काफी अच्छा accurate तरीके से voice assistant जिसमें वर्क करता है इसके अलग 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 अपके notification आप यहां पर set कर सकते हो एप के through यहां प कैसे वर्क करता है डीटेल में हम बाद में देखेंगे यहां पर do not disturb का option find my device और यहां पर आप जो है इसके brightness से चेक कर सकते हो सेट कर सकते हो सेटिंग का option में अगर आप जाओगे watch faces का option मिलता है नॉर्मल वाच में 1200 यहां पर आपको 600 प्लस watch faces का support मिलता है यहां आप के थूरू भी देखेंगे यहां पर screen slip timer आप set कर सकते हो यहां पर आप वाइब्रेशन सेट कर सकते हो स्ट्रॉंग और नॉर्मल अब बात करते हैं सबसे इंपोर्डेंट फीचर ब्लूथूथ कॉलिंग की डालर को option यहां पर आपको मिल जाता है phone book का और call history का यहां दूस्तों आपको phone book का जो option मिलता है इसमें आप 10 context save करके सकते हैं सारे context sync कर सकते हैं app के तुरू यहां पर जैसे ही आप डालर पर जाते हैं आप देख सकते हो काफी अच्छा डालर यहां पर आपको देखने को मिलता है काफी बड़ा सा space सा यहां पर mostly जो watches रहती इसमें बहुत ही छोटा सा डालर मिलता है जिसमें आप अच्छे से नहीं कर पाते बट यहां पर काफी अच्छा लूप देखने को मिलता है यहां पर हम कॉल करके देखते हैं यहां पर देसकते हो स्वीच को option अवलेबल है mostly premium watch में भी सेच को option अवलेबल नहीं रहता जैसी आप इसे टैप करोगे यह phone में switch हो जाता है और यहां पर speaker भी काफी अच्छी quality का दिया हुआ है काफी loud sound यहां पर आपको मिलता है तो इस तरह का outgoing calling UI आपको मिलता है one tip पे आप mobile में और one tip पे off watch में switch कर सकते हो यह काफी अच्छा option यहां पर दिया हुआ है जो switch watch में incoming UI कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है यहां पर quick reply का भी option इसके बा जब भी आप watch purchase करोगे quick reply का option आप tap करोगे तो इस तरह का option आपको दिखेगा यहां पर board की जो traced app है इसके through यह option on होता है setting में आपको जाना पड़ेगा app install करने के बाद यहां पर देख सकते हो watch setting का option आपको दिख रहा है इस पर tap करना पड़ेगा यहां पर quick reply का option दिया हुआ इसे दुस्तों यहां पर on करना पड़ेगा इसके लिए आपको permission देनी पड़ेगी तो वह quick reply on करने के लिए sms की permission को आपको allow करना पड़ेगा दें दुस्तों वापस से आपको boot create app में जाना पड़ेगा और यहां पर quick reply option आप देख सकते हैं अगर आपके mobile में कोई call आता है यहां पर quick reply आप easily तरीके से कर सकते हो यह काफी premium feature है quick reply और switching का जो कि इस 2000 की watch में आपको मिल जाता है बात करें accuracy की तो हमने इस watch को test किया है इसके table भे रखके हमने SPO2 monitoring heart rate monitoring करने की कोसिस करी है और यहां पर जो इसका UI quick reply देता है यहां पर trace करने में से जरा भी समय नहीं लग करती है SPO2 monitoring भी अगर आप इसमें करते हो यहां पर ठीटा की यह watch work करती है काफी अच्छे sensor से दिये गए हैं काफी अच्छी quality है even दोस्तो हमने इस watch के through step tracking भी किया है आप step tracking भी जो है काफी accurate तरीके से हमें result देती है सारी कुछ detail आपको इस watch के through मिल जाती है step tracking अगर आप इ accurate यहां पर sleeping दिखा रहा है इसके अलावा deep sleep light sleep का option भी यहां पर available है तो काफी accuracy के साथ यह watch work करती है तो watch के extra feature अगर आप unlock करना चाहते हो तो play store से board create app को आपको download कर लेना चाहिए जैसे ही आप इसे download करते open करते है user interface आपको कुछ इस तरह से मिलता है अगर आप इसे login कर लेते है इस app का और इसमें board का ecosystem भी है जिसमें आपको health related सारी details यहां पर मिल जाती है यह काफी detailing के साथ इस app में यह work करता है इस watch के through आपने जितने भी task कि हैं इसकी सारी e to j detail आपको यहीं भी मिल जाएगी है यहां पर buddies को option है यहां पर आपनी किसे friend को आप add कर सकते है उसके साथ भी task कर सकते हैं board का ecosystem काफे अच्छी तरीके से work करता है home में अगर आप जाओगे तो यहां पर सारी details आपको मिल जाएगी एक सारा colorful app है जो कि काफी अच्छा attractive दिखता है यहां पर rank and widgets को option available है साथ में setting में अगर आप जाओगे तो my profile wave link voice के features है extra जैसे ही आप about your device में जाओग में यहां पर इसे किया है वेव link voice features में अगर आप जाओगे तो watch faces के options मिलते हैं यहां पर 100-200 नहीं 600 प्लस watch faces मिल जाते हैं यहां पर cloud based watch faces आपको देखने को मिलते हैं जो कि generally update होते रहते हैं जब ही कोई festival or occasions आते हैं यहां पर यह automatically update होते हैं यहां पर custom wallpaper को आप अपने watch face में set कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों यहां पर standard reminder का option विल रहा है नोटिफिकेशन में आप देख सकते हो facebook, gmail, whatsapp, twitter, instagram and telegram एप को यहां पर notification आप रख सकते हो इसके अलावा 24 cross heart rate monitoring आप कर सकते हो bluetooth calling का option है यह दूनों ही option आपके mobile में connect होना चाहिए तब ही जाके दोस्तों यह bluetooth calling work करेगा इसके अलावा यहां पर आप अपने contacts को भी sync करके रख सकते हैं साथी में दोस्तों यहां पर 10 contacts save करके रख सकते हैं watch के अंदर इसके अलावा watch को आप google fit से भी connect कर सकते हैं साथी में दोस्तों quick reply के लिए मैं आपको बताया था settings section में आपको यहां पर watch setting में चले ज features को unlock कर सकते हैं इसके अलावा top right पर आपको cricket का symbol देखेगा जैसे ही आप इसे tap करते हो यहां पर आप देख सकते हो जो option मैंने आपको पहले बताया था कि live cricket score आप देख सकते हो यहां पर आपको match select करना है save करना है और जिस भी match को आपने select किया इसका live score आप watch में देख सकते ह यह काफी अच्छा unique and dedicated feature है जो की boat ने आपको watch में available कराया है अब बात करते हैं दोस्तों बैटरी की इस watch में 240 mh के बैटरी दी गए और इसके watch का weight है only 46 gram का है अब दोस्तों यहां पर जो magnetic connector दिया हुआ है इसके through इस watch को आप two hours में approximately charge कर सकते हो और अगर battery wake up के बारे हम बात क दोस्तों अगर आप calling use नहीं कर रहे हो normal watch को use कर रहे हो तो five to six days का battery wake up इसमें मिल जाता है और अगर आप calling use कर रहे हो तो यहां पर हमारे experience के हिसाब से यहां पर two से one point five days तक यहां पर आप easily इसे use कर सकते हो तो battery wake up यहां पर ठीक ठाक ही है इस watch का 240 mh की battery दी गई है काफी तो यह जो watch है दोस्तों IP 68 rating के साथ में आती है 2000 की watch में आपको Bluetooth calling plus feature plus IP rating मिलना बहुत ही rare है यहां पर IP 68 rating मिलती है इसके साथ हमने यहां पर water test भी किया है आप देख सकते हो काफे अच्छे तरीके से यह survive कर जाता है और कोई भी दिक्कत यहां पर नहीं जाती है water पढ़ने प है काफे अच्छे response यह watch देती है तो यह जो watch है exclusively offline market में ही available है और इस watch के regarding deeply यहां पर हम इस video में बता चुके हैं फिर भी कोई doubt question आपके रह गया होंगे तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं इस watch के regarding हम सारे कुछ answer आपको देदेंगे यहां पर दोस्तों यह 2000 रुपे की watch है मार्केट में बहुत expensive watch भी available है लेकिन दोस्तों यह जो feature आपको इसमें मिलते हैं जो expensive watch में भी बहुत कम देखने को मिलते हैं Bluetooth calling watch सबसे बड़ा यहां पर feature है जो कि आपको 2000 रुपे की watch में देखने को मिल जाता है साधी में यहां पर live cricket score देख सकते हैं IP68 rating के साथ में आप 1. 1.69 इंचेस का brighter display मिलता है 550 nits brightness के साथ में daylighting condition में भी कोई दिकत नहीं जाएगी इतना अच्छा इसका display है और साथी में दूस्तों other features के बारे में हम पहले भी यहां पर बता चुके हैं और आल दूस्तों यहां पर काफी अच्छा display design यहां पर features के साथ में provide किया गया है यहां और दूस्तों यहां पर आपको music control camera control का option मिल जाता है inbuilt यहां पर speaker और mic का support मिल जाता है music आप इस watch से सुन सकते है और all जो build quality है इसका strip quality है सब कुछ यहां पर A to Z पहतर quality में दिया गया है और की तरफ से यहां पर कोई भी cost cutting नहीं किये गए तो वही chroma, reliance store, widget sale और अपके nearest electronic store में अगर आप जाओगे तो यहां पर यह watch easily आपको मिल जाएगी वैसे कोई doubt कोई question आप comment section में मुझे पूछ सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्स नहीं वीडियो के साथ में तब तक के लिए जहन बोलते रहिए बंदे मातरम